R K Singh SHUKKHU memorial public school में कक्षा बारह के समस्त छात्र छात्राओं का स्वागत करता हूँ। Maithili Sharan Gupt द्वारा लिखी गई साकेत महाकाव्य की उर्मिला के विरह वर्णन, लक्ष्मण और उर्मिला के विरह का वर्णन प्रस्तुत पंक्ति में किया गया है। निरख सखी एक खंजन आई। हे सखी, देखो एक खंजन पक्षी जो शरद काल में दिखाई देता है, ऐसा मालूम पड़ता है कि खंजन पक्षी के रूप में हमारे प्रियतम जो है आ गए हैं। फेरे उन मेरे रंजन ने नयन इधर मन भाए। ऐसा मालूम पड़ता है कि मेरे रंजन, मेरे स्वामी आज उनकी जो है उन्हें हमारी याद आ गई है, इसीलिए अपने आँखों को हमारी ओर घुमाया हुआ है। आज हम उन्हें बहुत अच्छे लग रहे हैं। फैला उनके तन का आतप, ऐसा मालूम पड़ता है कि उनके शरीर की आतप, आतप है गर्मी, मन से सर सरसाई, मन से हृदय से सरोवर के समान जो है प्रसन्न चित्त दिखाई दे रहे हैं। घूमे वे इस ओर वहाँ, यदि वे कभी उन्हें हमारी याद आ जाए तो हमारी याद करके वे अगर इधर घूमने के लिए आ जाते हैं तो हंस के समान उड़ करके उन्हें जो है शीतलता प्रदान करें। करके ध्यान आज इस जन का निश्चय वे मुस्काए। उर्मिला जी कहती हैं कि आज मालूम, ऐसा मालूम पड़ता है कि मेरे स्वामी आज हमारे उनकी याद जो है उन्हें हमारी याद अवश्य आई होगी और ऐसा ध्यान करके वे अवश्य ही मुस्कराए होंगे। फूल उठे हैं कमल अधर से, उनके कमल के समान ओठ खिल गए होंगे, प्रसन्न चित्त हो गए हो गए होंगे और उस बंधुक फूल के समान सुंदर दिखाई दे रहे होंगे। स्वागत स्वागत शरद शरद स्वागत शरद ऋतु, आपका हम हृदय से स्वागत करते हैं। भाग्य से मैंने दर्शन पाए। ऐसा मालूम पड़ता है कि मैं बहुत ही भाग्यशाली हूँ जो कि उन उनका मुझे दर्शन हुआ। नभ ने मोती बारे, इतना जो है प्रकृति भी जो है उनसे इतना प्रसन्न है कि आकाश से मोती वारे, आकाश से तारे रूपी मोती दिखाई दे रहे हैं। लो ए अश्रु अर्घ भर लाए। आ उनकी याद आते ही आँखों में जो है आँसू भर गए। शिशिर न फिर गिरी बन में। यहाँ शिशिर ऋतु का वर्णन है कि तुम इस जंगल, गिरी माने पहाड़, पहाड़ और जंगल में मत घूमो। जितना मांगे पतझड़ दूँगी मैं इस निज नंदन में। अपने वियोग का वर्णन करते हुए कहती हैं कि शिशिर की तुम जंग, पहाड़ों और जंगलों में मत घूमो, जितना तुम पतझड़, क्योंकि उस ऋतु में पत्ते जो है अधिक गिरते हैं, इसलिए कहा जितने भी पतझड़ मांगोगी उतना मैं अपने इस शरीर रूपी वन से दूँगी। कितना कंपन तुझे चाहिए, कितना कंपन अगर तुझे चाहिए ले मेरे इस तन से, तुम मेरे इस शरीर से ले लो। सखी कह रही पांडुरता का क्या अभाव आनंद में। मेरी सखियाँ मुझसे कहती हैं कि पांडुरता, पीलेपन का हमारे मुख में कोई अभाव नहीं है। मेरा शरीर जो है, मेरा मुख पीलापन से छाया हुआ है। वीर जमा दे नयन नीर यदि तू मानस भाजन में। कहा कि तुम्हें तब मैं वीर जानूं जब मेरे आँखों में जो आँसू बह रहे हैं इसको तुम जमा दे, यदि तू मानस भाजन में। मेरे मन रूपी, मेरे मन में, मेरी आँखों में इन आंसुओं को तुम जमा दो, तभी मैं तुम्हें वीर समझ। तो मोती सा मैं <clears throat> तो मो तो मोती सा मैं अकिंचना रखूं। तो मोती के समान जो मैं अकिंचना हूँ, मेरे पास कुछ भी नहीं है, लेकिन उसे मैं मोती के समान अपने मन में रखूं। हँसी गई लक्ष्मण जी के जाने से, मेरी हँसी उन्हीं के साथ चली गई, रो भी न सकूँ और मैं उनके वियोग में रो भी नहीं सकती। मैं अपने इस, इस जीवन में, मैं अपने इस जीवन में हँसी तो चली ही गई और उनके वियोग में रो भी नहीं सकती। तो उत्कंठा है देखूँ फिर क्या हो भाव भुवन। फिर भी मेरी यह लालसा है, मेरी यह इच्छा है कि इस भाव भुवन में, इस संसार में क्या हो रहा है, क्या आगे होगा, उसको देखने की मेरी इच्छा करती है। आगे कवि कहता है, मुझे फूल मत मारो हे कामदेव, तुम अपने फूलों के बाणों से मुझे घायल मत करो। मैं अबला बाला वियोगिनी, मैं अबला हूँ, मैं स्त्री हूँ, अभी मेरी उम्र बहुत ही कम है, बाला वियोगिनी हूँ, बहुत ही कम अवस्था में मैं वियोग को धारण किए हुए हूँ। कुछ तो दया विचारो, आप मेरे ऊपर कुछ तो दया का विचार कीजिए, मेरे ऊपर कुछ दया कीजिए। होकर मधु के मीत मदन, तुम मधु माने बसंत ऋतु के मीत हो, मदन हो, कामदेव हो, पटु तुम कटु गरल नगारो, तुम तुम बहुत ही कठोर हो, मेरे ऊपर अपने विष का कुछ भी प्रभाव मत डालो। मुझे विकलता, यद्यप तुम्हारे बाणों से मैं घायल होकर के व्याकुल जरूर होंगी, लेकिन उसमें तुम विफल होगे। मुझे विकलता तु, तुम्हें विफलता, उसमें तुम विफल हो जाओगे। ठहरो श्रम परिहारो, अगर तुम थक गए हो तो थोड़ा रुक जाओ और अपनी थकान को मिटा लो। नहीं भोगनीय मैं कोई, उर्मिला जी कहती हैं मैं कोई भोग करने वाली वस्तु नहीं हूँ। जो तुम जाल पसारो, जो तुम अपनी अपने जो है माया का जाल जो है हमारे ऊपर फैलाए हुए। बल हो तो सिंदूर बिंदु, कहा अगर बल है तो तुम्हारे अंदर कोई ताकत है तो इस हमारे सिंदूर की बिंदु को यह यह हर नेत्र निहारो, यह शंकर जी के तीसरे नेत्र के समान है कि तुम उसे देखोगे तो यहाँ भस्म हो जाओगे। रूप दर्प, तुम्हें अपने रूप का घमंड है, कंदर्प तुम्हें लो, और तुम देखने में बहुत सुंदर हो, तुम्हें तो मेरे पथ पर वारो, तुम तुम्हें तो मैं अपने पथ पर ही न्यौछावर कर देती हूँ। लो यह मेरी चरण धूल, तुम मेरी इस चरण धूल को लो और उस अपने पत्नी रथ के सिर पर इस धूल को ले जा कर के डाल देना। यही आता है इस मन में। उर्मिला जी कहती हैं कि हमारे मन में यह विचार आ रहा है, छोड़ धाम धन जाकर मैं भी रहूं उसी वन में। ऐसा मन करता है कि घरा दुअरवा कुल छोड़ छाड़ की उसी जंगल में छोड़ धाम धन, इस महल और धन को छोड़ करके मैं भी उसी जंगल में जाकर के रहूँ, मैं भी रहूँ उसी वन में। प्रिय के व्रत में विघ्न डालूं। थोड़ी सी जो है शंका होती है कि अपने प्रियतम के व्रत में मैं किसी भी प्रकार का विघ्न डालूं, रहूँ निकट भी दूर, उनके निकट भी रह करके उनसे दूर ही रहूँ। व्यथा रहे, कष्ट जरूर रहेगा कि भाई हम यहाँ रहें वो वहाँ रहें। व्यथा रहे, कष्ट भी रहे, पर साथ साथ ही समाधान भरपूर, लेकिन साथ साथ उसका समाधान भी अवश्य हो। हर्ष डूबा हो रोदन में, प्रसन्नता भी होती है, रुलाई में भी प्रसन्नता होती है। यही आता है इस मन में, हमारे मन में यही विचार आता है। बीच बीच में उन्हें देख लूं मैं झुरमुट की ओट, वहाँ की लताओं के ओट में मैं उन्हें बीच बीच में देख लिया करूँगी। जब वे निकल जाएं तब लेटूं उसी धूल में लूं। जब उस रास्ते से वे निकल जाएं, आगे बढ़ जाएं, तो मैं उसी धूल में लौट करके पूरे धूल को, उनके चरणों की धूल को अपने शरीर में लपेट लूं। रहे रत वे निज साधन में, और जो वे तपस्या कर रहे हैं अपनी तपस्या में वे लीन रहें, यही आता है इस मन में, मेरे मन में यही विचार आते। जाती जाती, जाते जाते, गाती गाती, गाते गाते कह जाऊं यह बात, इस बात को मैं कह जाऊं, धन के पीछे जन, कि आज जो है मनुष्य धन के पीछे दौड़ रहा है, जितने भी काम हो रहे हैं सब धन के पीछे, धन के पीछे जन। आज मनुष्य जो है धन के पीछे लगा हुआ है। जगती में उचित नहीं उत्पात, संसार में यह इस तरह का उत्पात करना कोई अच्छा नहीं है। प्रेम की ही जय जीवन में, जीवन में जय प्रेम की ही होती है, विजय प्रेम की ही होती है, यही आता है इस मन में, हमारे मन में यही विचार आता है।